Friends, good morning. Welcome to my channel Ravi Physics Vidya and my offline coaching center Vidya Education iitjee NEET Foundation, situated at the city Surat. तो अगेन अपन लोग अभी ट्वेल्थ PHYSICS SERIES डिस्कस करेंगे। आ, इसके पहले मैंने आपको आ, कुछ दो सॉल्विंग क्वेश्चन बैंक अपलोड किया था, जिसमें रेडियो एक्टिविटी, न्यूक्लियर फिजिक्स और सॉलिड एंड सेमीकंडक्टर्स। और स्कोर वाइज ये बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है। और एक सिमिलर चैप्टर्स आपको modern physics, dual nature, dual nature of matter and radiation अभी मैं डिस्कस करने वाला हूँ। ठीक है, तो प्रेजेंटली हम लोग ट्वेल्थ PHYSICS SERIES डिस्कस करेंगे, dual nature of matter and radiation, right. तो देखते हैं इसमें dual nature of matter radiation में photo electric effect, photon concepts वगैरह हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो एक्चुअली अभी तक हम लोग रेडिएशंस का जो स्टडी किए हैं, मतलब आपका जैसे लाइट हो गया, visible light, radio active wave, तो अभी तक हम लोग लाइट को क्या सपोज करते हैं, इट इज लाइक अ वेव। लेकिन कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट्स देखे गए हैं जहाँ पर कि लाइट का मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation का टू नेचर्स होता है, एक वेव नेचर और दूसरा पार्टिकल नेचर। एक उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको ये क्या बोलते हैं, आपका एक एक्सपेरिमेंट है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। एक सफिशिएंट फ्रीक्वेंसी की अगर रेडिएशंस किसी मेटालिक सरफेस पर अगर उसको इंसिडेंट कराया जाता है तो वहाँ से इलेक्ट्रॉन्स का इजेक्शन होता है। तो इस एक्सपेरिमेंट को अगर हम ऑब्जर्व करते हैं और ट्राई करते हैं कि उसको किस तरह से, मतलब ऐसा क्यों हो रहा है और क्यों इलेक्ट्रॉन्स उसमें से निकल रहा है, तो उसमें जो हमें आ रहा है वेव के जो फेनोमेनाज हैं, जैसे वेव नेचर में हमने वेव ऑप्टिक्स में पढ़ा था डिफ्रैक्शन, इंटरफेरेंस, पोलराइजेशन, वो जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं या एज अ रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, इस फेनोमेना से ये जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट डिस्कस नहीं हो पाता है। तब ये कंक्लूड किया गया कि एक्चुअली इसमें जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस आप ये देख रहे हैं, इसके दो नेचर्स हैं। बोलो टेल मी कौन कौन होगा आपका, वेव नेचर और पार्टिकल नेचर। ठीक है, एक्चुअली ये जो आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को ऐसा माना गया है कि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस एनर्जी कैरी करता है और एनर्जी के उस यूनिट को ही हम लोग फोटोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Photon. Energy in the electromagnetic wave is carried in the unit and it is called photon, right. तो अभी हम लोग फोटोन के बारे में थोड़ा डिस्कस करें। एनर्जी ऑफ द फोटोन क्या होता है? E is equal to H F या एच सी बाई लैम्डा।
F क्या हो गया, फ्रीक्वेंसी ऑफ द radiation, और लैम्डा क्या हो गया, wavelength of the radiation. E the energy of the photon and H H is the what year, Planck's constant. F is the frequency of the radiation, lambda is the wavelength of the radiations. तो हम लोग कंक्लूड कर रहे हैं कि उसमें लाइट में या रेडिएशंस में क्या होता है, एक पार्टिकल, एलिमेंट्री पार्टिकल, इसको हम क्या बोलते हैं, फोटोन। जो उसकी मोमेंटम होते हैं, मोमेंटम ऑफ द फोटोन क्या होता है, ई बाई सी। ई क्या है बोलो आप लोग, it is the energy of the photon and energy of the photon is given by H F, E is equal to H F by C और F is equal to C by lambda. तो सी सी कैंसिल हो रहा है, तो then we are getting H by lambda. और एक रेस्ट मास का कॉन्सेप्ट होता है। एक्चुअली फोटोन क्या है, ये radiation पार्टिकल है, ये it is the energy unit of the energy of the wave radiation है। ये कभी भी रेस्ट में नहीं होता है, it's a move like light के स्पीड से मूव करता है, स्पीड ऑफ लाइट, इसकी जो स्पीड होती है फोटोन की, स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होता है। और रेस्ट मास क्या होता है इसका, जीरो होता है, राइट। इसका जो डायनेमिक मास होता है it is given by E is equal to M C square और M is equal to E by C square. कोई भी radiation का हम लोग डायनेमिक मास निकाल सकते हैं। बोलिए from using which equation, E is equal to M C square. और कोई सोर्स ऑफ लाइट है और उसमें से कितना फोटॉन्स निकल रहा है वो भी हम लोग निकाल सकते हैं। अगर सोर्स ऑफ लाइट का पावर पी है तो number of the photons per second क्या हो जाएगा, पी बाई एच एफ हो जाएगा। पी क्या हुआ, पावर ऑफ द सोर्स हुआ, और एच एफ क्या हुआ, आपका energy of the one photon, right. तो इस तरह से इसमें कनेक्टेड प्रॉब्लम्स हमें मिलते हैं, ठीक है। अभी हम लोग इसमें एक इसका जो मैं डिस्कस करता फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, वो मैं बताने वाला हूँ। आप ये देखिए फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक्सपेरिमेंट दिखाया गया है। दिस इज द मेटल है और इस पर एक सफिशियंट फ्रीक्वेंसी, मतलब हाई फ्रीक्वेंसी, कम से कम एटलीस्ट एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी जो वर्क फंक्शन से वो डिसाइड होता है, एक सफिशियंट फ्रीक्वेंसी या सफिशिएंटली स्मॉल वेवलेंथ की radiation को हम इंसिडेंट कराते हैं। तो भी देखते हैं हम लोग कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो होता है इजेक्ट आउट होता है, राइट। तो इस कॉन्सेप्ट को, इस एक्सपेरिमेंट को हम लोग बोलते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ठीक है। इसमें फाई, फाई क्या है, work function of the metal. Actually ये जो है ना आपको, मतलब ये मिनिमम एनर्जी होता है, कोई भी, अ, हर मेटल के लिए अलग अलग होता है, एवरी मेटल के लिए। तो कम से कम this is the minimum energy, uh, is which is given to the metal such that there is the ejection of electron, या you can say photoelectric effect, uh, takes place, right. ये जो सरफेस है ना, ये सरफेस ये क्या कर रहा है, radiation के फोटोन को एब्जॉर्ब कर रहा है, और एब्जॉर्ब करने के बाद उसमें से इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन हो रहा है। जैसे एक तरह से you can say this is the collision between photon and the electron of the metal. The energy of the photon of incident radiation H F is greater than और equal to the work function phi of the metal. तभी जाकर के हमारा क्या होगा, ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट टेक्स प्लेस करेगा। अदरवाइज क्या होगा, ये आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं होगा।
ठीक है, मतलब phi is equal to H F naught या H C by lambda naught. तो एच एफ नॉट क्या हो जाएगा, एफ नॉट क्या हो जाएगा, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, या लैम्डा नॉट क्या हो जाएगा, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, ठीक है ना। मतलब लैम्डा क्या हुआ, लैम्डा नॉट मैक्सिमम, uh, वेवलेंथ और F naught minimum frequency, right. एक ये देखिए हम लोग इसको फोटो करंट के, इसका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के हेल्प से एक फोटो करंट डेवलप करते हैं। ये कैथोड है, ये एनोड है, मतलब ये मेटल जो मेटालिक सरफेस है उसको हम कैथोड लेंगे और उस पर मोनोक्रोमेटिक लाइट रेडिएट कराएँगे। यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है निकलेगा और ये एनोड की तरफ आएगा। इसको पॉजिटिव, अ, टर्मिनल वोल्टेज से अटैच किया गया है और मेटालिक, अ, जो प्लेट है उसको नेगेटिव से, तो एक्चुअली ये नेगेटिव से हम अटैच कर रहे हैं, यहाँ पर नेगेटिव है इसका, देख रहे हैं आप, तो इलेक्ट्रॉन वहाँ नेगेटिव है तो ऑलरेडी वो रिपेल होगा और इधर एनोड की तरफ आएगा। सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। आपको गैल्वानोमीटर हमारा करंट मेजर करेगा। आई को हम लोग क्या बोलते हैं, फोटो करंट। मतलब यहाँ पर जो करंट का हमने सेटअप किया है with the help of the monochromatic light, मतलब ये मोनोक्रोमेटिक लाइट की जो फ्रीक्वेंसी है, इंटेंसिटी है, ये फोटो करंट पर इम्पैक्ट डालेगा। तो हमें डिफरेंट डिफरेंट जो उसके इम्पैक्ट्स को देखने होंगे कि क्या-क्या इम्पैक्ट्स हो रहा है, ठीक है, कि अगर हम इंटेंसिटी बढ़ाएँगे तो क्या होगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ाएँगे तो क्या होगा, राइट, तो वो देखना होगा। तो हम लोग कुछ सर्टेन, uh, एक्सपेरिमेंटल ग्राफ देखते हैं। और वन थिंग मोर इज here, जैसे ये स्टॉप वोल्टेज भी दिया गया, अगर मैं इसके पोलैरिटी को चेंज कर दूँ, इसको प्लस कर दूँ और माइनस कर दूँ और एक सर्टेन वोल्टेज सप्लाई करूँ, तो इवन मोनोक्रोमेटिक लाइट के, आ, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से इलेक्ट्रॉन तो निकलेगा, लेकिन अगर इसको प्लस कर दिया जाए और इसको माइनस कर दिया जाए तो ये इलेक्ट्रॉन वहीं का वही रहेगा, वो मूव नहीं करेगा और इलेक्ट्रिक करंट क्या होगा, जीरो। तो that required potential is called stopping potential. मतलब ये क्या है कि अगर रिवर्स, अ, टर्मिनल वोल्टेज सप्लाई करके it is a minimum, uh, voltage required to, uh, required for the setup such that the photo current is zero here, right. तो ये कॉन्सेप्ट है, ठीक है। और इसमें तो आप देखिए कुछ सर्टेन ग्राफ्स हैं, इक्वेस, अच्छा इसमें जो हमारा जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता है तो उसमें equation of the photo electric effect, H F, H F is equal to phi plus K max. H F is what there, energy of the radiation incident, right, energy of the radiation incident, and phi is the what here, work function of the metal, and K max maximum kinetic energy of the photoelectron. जो अपन लोग मेटल पर जो इंसिडेंट कराते हैं और इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन होता है तो वो उसका मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी, राइट। और सपोज दैट कि अगर मान लीजिए कि आप एकदम बिल्कुल थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी दिया तो कम से कम एटलीस्ट वो जाकर के वहाँ से इलेक्ट्रॉन जो निकलेगा वो जाकर के आपको एनोड पर टकराएगा तो उसकी मिनिमम जो एनर्जी होगी, अगर हम थ्रेशोल्ड देते हैं तो मान के चलिए कि के मैक्स आपका क्या है, जीरो। तो लेकिन जो आपने बैटरी दिया है उसकी जो वोल्टेज है वी, तो एटलीस्ट वहाँ पर जो टकराएगी उसकी वोल्टेज क्या हो जाएगा, ईवी नॉट, राइट। अच्छा, फिर हम लोग ये discuss intensity of the light and photo current. अगर इंटेंसिटी ऑफ लाइट जो हमने इंसिडेंट मोनोक्रोमेटिक लाइट डाला था कैथोड पर और वो एनोड उसको रिसीव कर रहा था, तो अगर इंटेंसिटी ऑफ लाइट हम बढ़ाएँगे तो number of photo electrons ejected will be more and the current will be more, right. ये हमने देखा है। देखिए इसमें एक एक्सपेरिमेंटल, कॉम्परेटिव एक्सपेरिमेंटल कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, उसमें एक दो ग्राफ दिया गया है। तो देखते हैं हम लोग फोटो करंट यहाँ पर स्टॉपिंग पोटेंशियल जब माइनस पी एस है तो that times I is equal to zero है, राइट। एंड धीरे धीरे करंट बढ़ रहा है, फिर that is going to be saturated. तो फर्स्ट केस में इंटेंसिटी I one दिया गया, दूसरे केस में इंटेंसिटी आई टू दिया गया है। तो वी आर ऑब्जर्विंग that कि सेकंड फर्स्ट केस में सैचुरेशन करंट छोटी है और इसमें जा, तो I one is smaller than I two and in the both case we are observing that stopping potential is the same here. तो अपन को देखना है by observing this equation we are getting now H F is equal to five plus K max and H F is equal to five plus what we can write for the K max. Actually K max is equal to EBS here. EBS is the energy required to stop the uh, ejected electrons. So that's why K max is equal to EBS and VS is equal to K max by E. So we are observing that actually stopping potential EVS is equal to HF minus phi and VS is equal to H by E uh, F minus phi here. So we are observing that stopping potential and frequency are related with linear function, and at the F is equal to F naught stopping potential is zero here, right? तो अगर फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी तो stopping potential will be the more, right. तो इसलिए you are observing that stopping potential for both metal या बोथ एक्सपेरिमेंट is the same. तो इसका मतलब क्या है कि दोनों में frequency radiation supply is the same है, राइट। तो ये हमारा एक एक्स-, मतलब पहला इंट्रोडक्शन चैप्टर से इसमें था, Dual nature of matter radiations का। तो इसमें मैंने कुछ फोटोन कॉन्सेप्ट्स और दूसरा आपका ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट डिस्कस किया। नेक्स्ट जो हमारा जो क्लिप होगा, जो हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक होगा, इस पर हमारे प्रॉब्लम सॉल्विंग्स होंगे और थोड़ा इसका हम डिटेल से स्टडी करेंगे, graphical different types of the जो इम्पैक्ट्स हैं फ्रीक्वेंसी का, इंटेंसिटी का। ओके।